भारत युवा प्रधान देश है और हाल ही में कुछ आंकड़े ऐसे आए हैं जो चौंकाने वाले आंकड़े हैं, क्योंकि उन आंकड़ों के मुताबिक बेरोजगारी इस समय भारत में सबसे ज्यादा है और जम्मू कश्मीर को तीसरा पायदान मिला है बेरोजगारी दर में। और इसी पर कहीं ना कहीं चर्चा ये भी अब शुरू हो चुकी है कि आखिरकार जहां विकास की बात जम्मू कश्मीर को लेकर होती रही है, तो वहां बिहार से ज्यादा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में कैसे, कैसे जम्मू कश्मीर जो है तीसरे पायदान पर पहुंच गया और कैसे जम्मू कश्मीर के युवा लगातार जो है यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं। कुछ ऐसे ही सवाल रफीक साहब के भी जहन में आते हैं, जो लगातार ये सवाल उठाते हैं कि आखिरकार व्यवस्था किस प्रकार से चलाई जाती है। मेरे साथ Rafiq Malik साहब है, क्या लगता है तीसरा पायदान बेरोजगारी दर में, विकास में नहीं बल्कि बेरोजगारी में?
जब से हमारी स्टेट मैडम जी टूटी हुई है, जिस दिन स्टेट और 370 दफ़ा को तोड़ दिया गया, उस दिन हमारे जम्मू कश्मीर का नक्शा तो चेंज होना शुरू हो गया। आज बेरोज़गारी सबसे ज़्यादा जम्मू तीसरे नंबर पे जम्मू कश्मीर की बेरोज़गारी आप बता रहे हो कि यहाँ ती, तीसरे नंबर पे आई है। जब से स्टेट टूटी है उसके बाद ना कोई सुनाई हो रही है, ना उसके बाद कोई काम हो रहा है, ना किसी की मतलब कोई रोज़गार की तरफ ध्यान दिया जा रहा है या कोई महंगाई की तरफ रोक लगाई जाए, कुछ नहीं ऐसा हो रहा है। जम्मू कश्मीर में नए नए कानून जो है लागू किए जा रहे हैं, 800 कुछ कानून जो नए लागू यहाँ जम्मू कश्मीर में होंगे। आज देखो आधार कार्ड के मसले में, चाहे पेंशन के मसले में, आज लोगों की पेंशन कैंसिल कर रहे हैं, आज लोगों के राशन कार्ड कैंसिल कर रहे हैं, लोगों को राशन नहीं मिल रहा है। मतलब ऐसा है कि उलझा के रखा है जम्मू कश्मीर को। छोटा सा एक गुलदस्ता था जम्मू कश्मीर हमारा, एक साफ सुथरी स्टेट थी, आज ऐसे उलझा के रख दिया है जम्मू कश्मीर को। मुझे लग रहा है कि आने वाला टाइम जो है जम्मू कश्मीर के बड़े ज़्यादा नाजुक हालत हो जाएंगे कि आज रोज़गार तो एक किसी को भरोसा ना रहा। आज बच्चे देखो, नौजवान जो पढ़े लिखे हैं, गलत नशों में जा रहे हैं, क्यों जाएंगे? क्योंकि आज उनको सहारा नहीं है, रोज़गार नहीं है। माँ बाप ने पढ़ लिख के उनका पैसा लगाया, इतना दिन रात मेहनत की, बच्चों को किसी काबिल बनाया था। तो आज गवर्नमेंट की जो जिम्मेवारियाँ थी, जो गवर्नमेंट का काम था जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, जैसे उन्होंने स्टेट तोड़ी थी, उन्होंने कहा जम्मू कश्मीर के लिए 20,000 नौकरियाँ आ रही हैं, बहुत ज़्यादा रोज़गार बढ़ रहा है। तो ये किताबों में ही है, बातों में ही है, कहीं नाम ज़मीन पे
यहाँ पर यह भी कहा गया कि प्रशासन की तरफ से कि पहले नौकरियों का माफिया चलता था पुरानी सरकारों में, हम ऐसा नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम देख रहे हैं कि जिनको नियमों के तहत जो है गलत तरीके से लगाया गया, हम उनको टर्मिनेट कर रहे हैं, नौकरी से निकाल रहे हैं।
देखो, नौकरियों से निकालना तो इनको मतलब निकालना तो है ही है, दे रोजगार तो दे नहीं सकते किसी को। निकालने का काम तो ये जल, बहुत जल्दी फास्ट कर सकते हैं। जो फास्ट करना चाहिए, रोजगार की तरफ ध्यान देना चाहिए, वो रोजगार की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। आज बराबर तानाशाही चल रही है जम्मू कश्मीर के लिए, कोई जम्मू कश्मीर की आवाज़ उठाने वाला नहीं है।
22 दुकानें शराब की और जम्मू में आ रही हैं और कश्मीर में बहुत कम।
देखो, जम्मू कश्मीर में हमारा एक 33 करोड़ देवी देवताओं का शहर था, गिनी चुनी एक दो दुकानें होती थी। आज जैसे स्टेट को तोड़ा, उसके बाद एक अलग सा माहौल देखने को जम्मू कश्मीर को मिल रहा है कि रोज़गार नहीं मिल रहा है, महंगाई पे लगाम नहीं हो रही है, लेकिन दारू की दुकानों में ज़्यादा बेनिफिट जो ज़्यादा ही दिया जा रहा है जम्मू कश्मीर के लोगों को, वो भी नहीं मिल रहा है, वो भी बाहर के लोगों को ठेके दिए जा रहे हैं, बाहर के लोगों को रोज़गार दिया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में आज बेरोज़गारी देखो, नशा बढ़ाने का काम किया जा रहा है। नशा देखो आज कितना ज़्यादा जम्मू कश्मीर में चल रहा है कि हर जगह बच्चों को मतलब माँ बाप इतने परेशान हैं, दिन रात मतलब उनके लिए समस्या बनी हुई कि हम उनके बच्चों का क्या बनेगा। तो देखो मौतें भी बहुत ज़्यादा मौतें हो रही हैं, नशे में लोग जा रहे हैं। तो अगर ये दुकानें जो बना रहे हैं, ये हमारे यहाँ जलजला नहीं और क्या होगा, भूकंप तो होगा होगा, बड़ा ज़बरदस्त होगा कि जैसे तैंतीस करोड़ देवी पीर फ़कीरों की एक ज़ियारतें हैं यहाँ बहुत बहुत बड़ी हैं, यहाँ मंदिरों का शहर को माना जाता है। तो आज इतनी दुकान दुकानें जो शराब की दुकानें खोली जा रही हैं, जो रावण की दारू थी तो उस दारू को जो फैलाया जा रहा है जम्मू कश्मीर में, यहाँ रावण ही रह जाएंगे मेरे ख्याल में, राम कहीं कम ही नजर आएंगे कि रावणों की जो मार्केट ज़्यादा बढ़ रही है यहाँ।
लेकिन महंगाई पर जब सवाल किया जाता है रफ़ीक साहब, तो पाकिस्तान की याद भाजपा के नेताओं को आती है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान के हालात देख लो।
देखो, पाकिस्तान के हालात ठीक है, पाकिस्तान अपनी जगह खा रहा है, हमारा इंडिया है तरक्की में था। हम भी जब यहाँ सेकुलर लोग हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब भाइयों की तरह है। हमारा ये एक जो पूरी दुनिया में कहीं गुलदस्ता देखने को मिलता है, जो हिंदुस्तान में गुलदस्ता देखने को मिलता है, क्योंकि हर आदमी अपनी तरक्की चाहता है, हर आदमी रोज़गार चाहता है, हर आदमी अपने हिंदुस्तान की तरक्की को देखना चाहता है। हम लोग क्या नहीं देखना चाहते कि जम्मू कश्मीर की हमारी यहाँ डेवलपमेंट हो, जम्मू कश्मीर हमारी स्मार्ट सिटी की बात की है, जहाँ स्मार्ट सिटी बने। हम ये भी चाहते हैं कि स्मार्ट सिटी के साथ साथ लोगों को रोज़गार दिया जाए, थोड़ी महंगाई कम की जाए। जम्मू कश्मीर के लोगों को कौन सा ऐसा तोहफा दिया जो आई सेंटर स्कीम, सेंटर से कोई स्कीम आई जम्मू कश्मीर के लिए? सिर्फ ये है कि कानून डराने वाले आते हैं, जैसे रात को कोई सोया होता है, सुबह जब उठता है, आज ये वाला नया कानून हो गया, आधार कार्ड को लिंक करवाओ, हज़ार रुपये फीस भरो, आज ये हो गया, डोमिसाइल चेंज करो, आज लाइसेंस जो है आपके ये कैंसिल कर दिए जाएंगे। आज आप जो यहाँ आरटीओ दफ्तर देखो जाके, वहाँ लाइसेंस का काफ़ी कम से कम मुझे लग रहा है कि मेरे बेटे का लाइसेंस वहाँ पड़ा है, 5 महीने से सो बोल रहे हैं कि कार्ड ही नहीं है। जब वहाँ पे कार्ड नहीं है तो कौन सा जम्मू कश्मीर का जो ऐसे विकास होगा, कहाँ पे होगा? जहाँ तानाशाही चल रही वहाँ चला रहे हैं, जहाँ नहीं चल रहा वहाँ हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं।
इस समय क्या लगता है चुनाव का सही समय, क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी महीने के अंत तक यहाँ पर आ रहा है दौरा करने।
देखो, हम तो चाहते हैं कि इलेक्शन जो है जल्द से जल्द इलेक्शन होना चाहिए जम्मू कश्मीर में। जब तक इलेक्शन नहीं होगा, मुझे लग रहा है कि स्टेट को टोटल ख़त्म कर देंगे। इसका यहाँ वाली वारिस भी मुझे लग रहा है कोई रहने वाला नहीं है, क्योंकि आज जब सुनाई किसी की नहीं, जो गरीब आदमी है, हमने कहा बिजली पानी का गरीब लोगों को पुराना बिल माफ़ करो, क्योंकि पुरानी सरकारों के टाइम चाहे 100-200 लेते थे, लोगों के बिल चढ़ गए। आज लोगों का किसी का लाख, किसी का 2 लाख, किसी का 2.5 लाख। जम्मू कश्मीर में मैंने कहा कि बहुत ही एक जलजला जैसा टाइम माहौल बन गया हुआ है। आज लोग रात को जब सोते हैं, सुबह डरते हैं कि हमें कौन से एक नया कानून जो लागू करना, पालन करना पड़ेगा। हर एक को पालन का ही शौक पड़ा हुआ है, लेकिन पालन के साथ लोगों को ज़रूरत है पैसे की भी।
क्या आप चुनावी मैदान में उतरेंगे?
हम नहीं उतरेंगे, हमारी टीम पूरी उतरेगी। यहाँ पे जो हम फुल सीटों पे चांस रखा है कि लड़ेंगे, लड़ेंगे बराबर सीटों
सीटों पर लड़ने वाले? जी का दौरा कब होगा जम्मू कश्मीर में?
खींच के मेरे ख्याल में ईद के बाद रखा हुआ है प्रोग्राम हमारे, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में उनकी हर जगह डिमांड है, हर जगह स्टेट में, हर जितनी स्टेटें हैं, चाहे बिहार हो, चाहे यूपी हो, चाहे तमिलनाडु हो, कहीं भी हो, उनको आए दिन देखो कि आपने नागालैंड में भी हमने कुछ सीटें वहाँ पे निकाली, दो सीटें निकाली, एक मतलब अच्छा माहौल बन रहा है। और चिराग जी
यानी आप अपनी पार्टी का विस्तार कर रहे हैं, आप बढ़ा रहे हैं आगे अपनी राजनीति।
बिल्कुल, हमारी पार्टी बढ़ रही है, हमारे चिराग साहब के साथ हैं हम। चिराग साहब जहाँ जहाँ कदम बढ़ा रहे हैं, उनके साथ पूरी हिंदुस्तान की दुनिया पब्लिक जो चल रही है। 2025 में जो चेहरा है बिहार के लोगों ने उनको खिताब दे दिया है कि सीएम जो है बिहार में हमें चिराग पासवान जी चाहिए। तो आज देखो आगे आगे चिराग पासवान जी की ज़्यादा डिमांड है और हम चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर में चिराग पासवान जी का योगदान रहेगा, क्योंकि रामविलास पासवान जी का हमेशा चाहत रही जम्मू कश्मीर के साथ, लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत रहा। और पिछले दिनों हम मीटिंग में गए, चिराग साहब ने यही बात की वहाँ पे कि हमारे पिताजी का बहुत चाहत थी जम्मू कश्मीर में और हम आना चाहते हैं। मुझे थोड़ा बहुत स्टेटों में जाना पड़ रहा, ईद के बाद हमने रखा प्रोग्राम, एक दिन श्रीनगर रखेंगे, एक दिन जम्मू रखेंगे, लाएंगे। और जम्मू कश्मीर की जो युवा है, नौजवान है, उनकी सुनवाई जो नहीं हो रही, जो गलत नशों में जा रहे हैं, उनको चिराग साहब जो है पूरा आशीर्वाद देंगे और उनके साथ सपोर्ट करेंगे चिराग साहब।
देखिए, साफ तौर पर चिराग पासवान एक विकल्प है, इनका कहना है बिहार की राजनीति में, क्योंकि तेजस्वी यादव पर भी कहीं ना कहीं जांच बिठाई गई है, नीतीश कुमार के तेवर काफी ज्यादा तीखे नजर आ रहे हैं। वहीं चिराग पासवान एनडीए गठबंधन में तो है, लेकिन विकल्प के तौर पर यहाँ पर रफीक साहब देख रहे हैं, क्योंकि बिहार की आम जनता जो है यही चाहती है कि नीतीश का जो अब कार्यकाल है वो समाप्त हो, वो बदलाव हो और पूरी तरह से व्यवस्था जो चरमराई हुई है बिहार में, वो जो है उसमें थोड़ी सी लगाम लग सके। आप यूं ही हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए जम्मू चौहान की।